अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम Isotopes को डिस्कस करते हैं। चैप्टर नंबर वन का ये टॉपिक है। तो स्टूडेंट्स, आज हम Isotopes का टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। Isotopes के टॉपिक के अंदर जो इसकी डेफिनेशन है और इसकी दो या तीन एग्जांपल्स वो शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पे आती हैं। इसमें मुख्तलिफ एलिमेंट्स के Isotopes की अमाउंट को डिटेल में डिस्कस किया गया है। फॉर एग्जांपल टिन के 11 Isotopes होते हैं, ये बताया गया है। इनको एमसीक्यूज़ के तौर पे बहुत इंपॉर्टेंस दी जाती है। Isotopes के अंदर हम उसकी रिलेटिव अबंडेंस को भी डिस्कस करेंगे। नेचुरली कितने अबंडेंट Isotopes हैं और आर्टिफिशियल हमने कितने बनाए हैं, कौन कौन से आइसोटोप ज़्यादा होते हैं, किन एलिमेंट्स के आइसोटोप ज़्यादा होते हैं और किन एलिमेंट्स के आइसोटोप कम होते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक को, Isotopes. सर जॉन डाल्टन की थ्योरी के मुताबिक अगर आप किसी एलिमेंट के तमाम एटम्स को स्टडी करें तो वो सारे एक जैसे होंगे, उनका एटॉमिक नंबर भी एक जैसा होगा, उनका एटॉमिक मास भी एक जैसा होगा, उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ भी एक जैसी होंगी और उनकी फिज़िकल प्रॉपर्टीज़ को भी एक जैसा होना चाहिए। लेकिन एक साइंटिस्ट थे फ्रेडरिक सोडी। सर फ्रेडरिक सोडी ने जब रेडियो एक्टिविटी पर रिसर्च की तो उन्होंने कुछ ऐसे एटम डिस्कवर किए, एक ही एलिमेंट के कुछ ऐसे एटम डिस्कवर किए जिनका एटॉमिक नंबर तो सेम है लेकिन एटॉमिक मास डिफरेंट होता है। उसको उन्होंने Isotopes कहा। Isotopes असल में ग्रीक वर्ड आइसोस टोपोस से निकला है, जिसका मतलब होता है सेम प्लेस। असल में Isotopes जो होते हैं उनका एटॉमिक नंबर सेम होता है। ये किसी भी एलिमेंट के ऐसे एटम्स होते हैं जिनका एटॉमिक नंबर सेम होता है। That's why हमारा मॉडर्न पीरियोडिक टेबल जो कि एटॉमिक नंबर की बेस्ड पे अरेंज्ड एलिमेंट्स की एक फ्रेमवर्क है, एक फॉर्म है, उसमें तमाम Isotope एक ही एलिमेंट के आएंगे एक ही प्लेस पे, लेकिन उनका मास डिफरेंट होगा। ये Isotopes जो हमारे सामने हम डिस्कस करने जा रहे हैं, ये असल में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और नंबर ऑफ प्रोटॉन सेम रखते हैं, लिहाजा इनके एटॉमिक नंबर का डिफरेंस नहीं आ सकता। That's why they occupy same place in modern periodic table. Isotopes के डिस्कवर होने के बाद सर जॉन डाल्टन की थ्योरी का ये पॉइंट, एक एलिमेंट के तमाम एटम्स एक जैसे होते हैं, गलत हो गया।
असल में बात यूँ है कि जब हम हाइड्रोजन एलिमेंट के एटम्स को स्टडी करें तो हम ऐसा करते हैं, ये हाइड्रोजन एलिमेंट्स का एक सैंपल लेते हैं और इसके अंदर ये फर्स्ट हाइड्रोजन एटम को देखते हैं। आप देखेंगे कि इसके अंदर एक इलेक्ट्रॉन है, एक प्रोटॉन है। हम एक और एटम उठाते हैं इसमें से और उसको देखते हैं, उसमें एक इलेक्ट्रॉन है, एक प्रोटॉन है और एक न्यूट्रॉन है। इससे पहले वाले एटम में तो जो न्यूट्रॉन है वो एग्जिस्ट ही नहीं करता था और दूसरे वाले एटम में न्यूट्रॉन एग्जिस्ट करता है। इसका मतलब ये हो गया कि हाइड्रोजन एलिमेंट के बेशक ये दोनों एटम हैं, बेशक इनका एटॉमिक नंबर सेम है क्योंकि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन तो एक जितने हैं, लेकिन न्यूट्रॉन के डिफरेंस की वजह से इनका एटॉमिक मास डिफरेंट हो जाएगा। ऐसे एटम्स एक दूसरे को एक दूसरे के Isotopes कहलाते हैं। सो हम डेफिनेशन पढ़ते हैं एक standard. Isotopes are different kind of atoms, not they are not same kind. क्यों? उनका एटॉमिक मास डिफरेंट होता है। So isotopes are different kind of atoms of same element, यानी कि हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन के ये जो दो मैंने डिस्कस किए हैं ये एक ही एलिमेंट के दो एटम हैं, हैविंग सेम एटॉमिक नंबर, इनका एटॉमिक नंबर सेम होता है। उसकी वजह कि इनमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन सेम होते हैं, बट डिफरेंट मास नंबर। इनका मास नंबर इसलिए डिफरेंट होता है क्योंकि इनका जो न्यूक्लियस है उसका फ़र्क होता है, उसमें नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स का डिफरेंस होता है। हम ऐसा करते हैं, हाइड्रोजन के जो नेचुरली अकरिंग तीन आइसोटोप हैं इसको सबसे पहले डिस्कस करते हैं। हाइड्रोजन का पहला आइसोटोप जिसमें एक इलेक्ट्रॉन, एक प्रोटॉन और कोई न्यूट्रॉन नहीं होता, इसे प्रोटियम कहते हैं। प्रोटियम का एटॉमिक नंबर वन और मास नंबर भी वन होता है। दूसरा आइसोटोप कहलाता है ड्यूट्रियम। ड्यूट्रियम में एक इलेक्ट्रॉन, एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन होता है। ये आइसोटोप पहले वाले से न्यूट्रॉन की वजह से डिफरेंट है, इसका मास डिफरेंट होगा। तीसरा आइसोटोप हाइड्रोजन का होता है ट्रिटियम। इसमें भी एक प्रोटॉन और एक इलेक्ट्रॉन ही होता है, मगर नंबर ऑफ न्यूट्रॉन की तादाद ज़्यादा होती है, दो होती है। तो इसका टोटल मास होगा number of neutron plus proton, तो मास नंबर बन गया इसका थ्री। इसी तरह कार्बन के बहुत से आइसोटोप आर्टिफिशियली तो बन गए हैं, लेकिन हम अगर तीन नेचुरल आइसोटोप की बात करें तो कार्बन के तीन नेचुरल आइसोटोप हैं ट्वेल्व, कार्बन थर्टीन, कार्बन फोर्टीन। कार्बन ट्वेल्व के अंदर छः प्रोटॉन, छः इलेक्ट्रॉन और छः न्यूट्रॉन होते हैं। अगर आप थर्टीन और फोर्टीन को देखें तो उनमें प्रोटॉन न्यूक्लियस के अंदर सिक्स सिक्स ही हैं, फर्क आएगा उनमें न्यूट्रॉन का। थर्टीन वाले के अंदर सेवन न्यूट्रॉन्स हैं और फोर्टीन वाले के अंदर एट न्यूट्रॉन्स हैं।
अब ये न्यूट्रॉन्स की अमाउंट ज़्यादा होने की वजह से जो आपका एलिमेंट का एटम है वो एक दूसरे से डिफरेंट होना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि उनका मैस डिफरेंट हो जाता है। अब मैस एक ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से फिज़िकल प्रॉपर्टीज़ पे असर होता है, तो इनकी फिज़िकल प्रॉपर्टीज़ सिमिलर नहीं रहेंगी। यही वजह है हम इन इनको कहेंगे कि ये सेम काइंड के एटम्स नहीं है, they are actually isotopes of each other. हम इनकी ऐसा करते हैं, प्रॉपर्टीज़ को कंपेयर करते हैं, उनमें सिमिलर प्रॉपर्टीज़ क्या हैं और डिसिमिलर प्रॉपर्टीज़ क्या हैं। स्टूडेंट्स, इनमें सिमिलर प्रॉपर्टी सबसे पहली है एटॉमिक नंबर। इन सारों का एटॉमिक नंबर सेम होता है क्योंकि इनमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और नंबर ऑफ प्रोटॉन एक जितने होते हैं, और एटॉमिक नंबर तो डिपेंड ही नंबर ऑफ प्रोटॉन पे करता है। दूसरी प्रॉपर्टी इनमें जो सेम होती है वो होती है कि इनके वैलेंस शेल के नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बराबर होते हैं। अगर इन इनमें सिर्फ वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन इक्वल नहीं होते बल्कि इनकी पूरी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ही एक जैसी होती है। उसकी वजह कि इनमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एक जितने हैं, लिहाजा इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ भी एक जैसी ही होंगी क्योंकि chemical properties number of electrons पे डिपेंड करती हैं। इनमें सिमिलैरिटीज़ के अलावा डिसिमिलैरिटीज़ भी हैं। इनमें नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स का फ़र्क है जिसकी वजह से दो चीज़ें तो कंफर्म चेंज होंगी, इनका मैस यानी कि मैस नंबर और nucleon number. Number of neutrons के फ़र्क होने की वजह से न्यूक्लियस के पार्टिकल्स की अमाउंट कम ज़्यादा हो जाती है। फॉर एग्जांपल, हाइड्रोजन का पहला आइसोटोप प्रोटियम, दूसरा आइसोटोप ड्यूटेरियम, तीसरा आइसोटोप ट्रिटियम। पहले का न्यूक्लियॉन नंबर था वन, एटॉमिक मास नंबर था वन, क्योंकि उसमें नंबर ऑफ पार्टिकल्स जो थे वो सिर्फ प्रोटॉन था। और अगर मैं सिर्फ ड्यूटेरियम की बात करूं तो उसके अंदर नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन दोनों की तादाद एक एक थी। जो उन्होंने न्यूक्लियॉन नंबर या मैस नंबर बताया वो निकला टू। तो इनमें मैस नंबर और न्यूक्लियॉन नंबर का फ़र्क होता है। लिहाजा अल्टीमेटली अगर इनका मैस डिफरेंट हो गया है तो इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ भी डिफरेंट हो जाएंगी। कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं जिनका Isotopes की तादाद को हमें याद करना बहुत ज़रूरी है। हमारी बुक में ये एमसीक्यूज़ के तौर पे समझा जाता है और बोर्ड में अक्सर इसमें से एमसीक्यू आता है। तो लिहाजा हम ऐसा करते हैं कि इन इम्पोर्टेंट एलिमेंट्स के आइसोटोप की अमाउंट को एक दफ़ा रिवाइज़ कर लेते हैं, पढ़ लेते हैं ताकि हमारे लिए आसानी हो। ऑक्सीजन के तीन आइसोटोप होते हैं, ट्राई आइसोटोपिक एलिमेंट है। निकल के पाँच होते हैं, कैल्शियम के छः होते हैं, प्लाडियम के छः होते हैं, कैडमियम के छः होते हैं और सबसे ज़्यादा जो आइसोटोप लिखे गए हैं वो टिन के होते हैं।
ये नंबर ऑफ आइसोटोप आपने याद रखने हैं, डेफिनेशन ऑफ आइसोटोप भी याद रखनी है, और ये भी याद रखना है अगर आइसोटोप के मैस डिफरेंट हैं तो इसका मतलब ये डिफरेंट काइंड ऑफ एटम्स हैं ऑफ सेम एलिमेंट, जहाँ से डाल्टन एटॉमिक थ्योरी का जो पोस्टुलेट है वो कि एलिमेंट्स जो हैं उनके सारे एटम एक जैसे होते हैं, गलत हो गया। अब हम चलते हैं दूसरे टॉपिक की तरफ, रिलेटिव अबंडेंस। रिलेटिव अबंडेंस की डेफिनेशन सबसे पहले डिस्कस करते हैं। Relative abundance of any isotope is actually the percentage of specific isotope of specific mass. आप इसको यूं भी पढ़ सकते हैं, the percentage of specific isotope in naturally occurring sample. किसी भी नेचुरली अकरिंग सैंपल के अंदर एक ख़ास आइसोटोप की जिसका स्पेसिफिक मैस है उसकी कितनी परसेंटेज है of an element is called relative abundance. तो रिलेटिव अबंडेंस क्या है? The percentage of specific isotope in naturally occurring sample of an element. हम एग्जाम्पल के तौर पे कार्बन 12 को लेते हैं। कार्बन के तीन आइसोटोप नेचुरली अकरिंग होते हैं, एक रेडियो एक्टिव होता है 14। जो कार्बन का 12 आइसोटोप है जिसका मैस 12 है एक्चुअली, उसकी परसेंटेज होती है 98.89 और कार्बन 13 की जो परसेंटेज होती है वो होती है 1.107। कार्बन 14 ट्रेसेस में पाया जाता है, बहुत कम अमाउंट में, और ये रेडियो एक्टिव होने के साथ जो कोई आइसोटोप रेडियो एक्टिव होगा तो याद रखिएगा कि उसकी प्रॉपर्टी होगी कि वो आहिस्ता आहिस्ता डिके कर जाएगा, उसका न्यूक्लियर डिके हो जाएगा और वो रेडियो एक्टिव रेज प्रोड्यूस करेगा। दो तरह के आइसोटोप हमारी बुक में विद डिफरेंट अमाउंट्स लिखे हुए हैं। एक है नेचुरल Isotopes, एक है आर्टिफिशियल Isotopes. नेचुरल आइसोटोप जो अभी तक डिस्कवर हुए हैं वो है 280, उनमें से 40 आइसोटोप रेडियो एक्टिव है। जो हमने बनाए हैं थ्रू एनी वे वो 300 है। वैसे तो ये रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन के ज़रिए बनते हैं। ये 300 आइसोटोप अनस्टेबल हैं, आर्टिफिशियल हैं। अब आप कहेंगे कि आइसोटोप अनस्टेबल है, रेडियो एक्टिव है, इसको कैसे अंदाज़ा लगाया जा सकता है? जिस आइसोटोप के इर्द गिर्द रेडियो एक्टिव डिके प्रोड्यूस हो रहा है, alpha beta gamma rays produce हो रही हैं, वो एक्चुअली उसका न्यूक्लियस जो है वो अनस्टेबल है, वो डिसइंटीग्रेट कर रहा है।
तो ऐसी सूरत में हम कहेंगे कि वो आइसोटोप स्टेबल नहीं है। इनकी हाफ लाइफ होती है और डिपेंड अपॉन के कौन से आइसोटोप की हम बात कर रहे हैं। कुछ आर्टिफिशियल ऐसे आइसोटोप होते हैं जो कुछ सेकंड्स भी नहीं ज़िंदा रह पाते, और कुछ नेचुरल ऐसे रेडियो एक्टिव Isotopes हैं जिनकी जो लाइफ है वो कई हंड्रेड ईयर्स पे है और कुछ की कुछ थाउजेंड पे है। अब ये बड़ा एक इम्पॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन आता है कि मोनो आइसोटॉपिक एलिमेंट्स क्या होते हैं। असल में ना mono isotopic elements are those elements which have only one isotope. अब याद रखिएगा इसकी एग्जांपल में आता है गोल्ड, आयोडीन, फ्लोरीन और आर्सेनिक। मोनो आइसोटॉपिक एलिमेंट्स जो होते हैं ना, इनका एक ही आइसोटोप एग्जिस्ट करता है। आर्टिफिशियल बना लिए गए हैं, ऐसा नहीं है कि हम गोल्ड या आयोडीन का कोई आर्टिफिशियल आइसोटोप नहीं बना सकते, लेकिन वो स्टेबल नहीं होगा, वो अनस्टेबल होगा और नेचुरली अकरिंग सैंपल्स के अंदर वो एग्जिस्ट नहीं करता होगा। एक बड़ी अजीब बात है कि जिनका एटॉमिक नंबर इवन होता है एलिमेंट्स का और एटॉमिक मास भी इवन होता है, उनके आइसोटोप ज़्यादा पाए जाते हैं, और जिनका एटॉमिक नंबर ओड होता है उनके आइसोटोप कम होते हैं और अक्सर एलिमेंट्स के दो से ज़्यादा स्टेबल आइसोटोप ही नहीं होते। फॉर एग्जांपल हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर है वन, ये ओड एटॉमिक नंबर है। ओड एटॉमिक नंबर के दो से ज़्यादा आइसोटोप स्टेबल नहीं होते। अगर आप गौर करें तो इन तीन आइसोटोप के अंदर जो पहले दो आपके पास आइसोटोप है, हाइड्रोजन वन, हाइड्रोजन टू, प्रोटियम और ड्यूटियम, ये तो स्टेबल हैं, लेकिन वो जो थर्ड वन वाला है वो है रेडियो एक्टिव। एक बात जो बड़ी आपको याद रखने के लिए ज़रूरी है कि हमारा अर्थ क्रस्ट फिफ्टी परसेंट ऐसे एलिमेंट से भरा पड़ा है जिनका मैस नंबर फोर के मल्टीपल में है और इनके आइसोटोप उसी हिसाब से अबंडेंट है क्योंकि ये maximum amount of earth crust में एग्जिस्ट करते हैं। फिफ्टी परसेंट हमारा अर्थ क्रस्ट किन एलिमेंट से मिलके बना है वो ज़रा हम बात कर लेते हैं। ऑक्सीजन सिक्सटीन, मैग्नीशियम twenty four, silicon twenty eight, calcium forty और आयरन फिफ्टी सिक्स। ये वो एलिमेंट्स हैं जो मोस्ट अबंडेंट है, अर्थ क्रस्ट का फिफ्टी परसेंट बना रहे हैं, लिहाजा इनका आइसोटोप भी अबंडेंट होंगे। Relative abundance of isotope find की जाती है मास स्पेक्ट्रोमेट्री के ज़रिए। मास स्पेक्ट्रोमेट्री एक ऐसी टेक्निक है जिसमें हम Isotopes के मैसेज और उनकी रिलेटिव अबंडेंस मास स्पेक्ट्रोमीटर के ज़रिए फाइंड करते हैं, जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है।
ये कुछ इंपॉर्टेंट परसेंटेजेस हैं, अबंडेंस हैं, जिसको हम याद कर लें तो हमारे लिए बहुत फ़ायदा होगा। उसकी वजह कि ये अबंडेंसेस एंट्री टेस्ट या बोर्ड में एमसीक्यूज़ के लिए समटाइम इंपॉर्टेंट समझी जाती हैं। हाइड्रोजन के दो आइसोटोप, हाइड्रोजन वन और हाइड्रोजन टू, इनकी अबंडेंस लिखी हुई है सैंपल के अंदर 99.985 और 0.015। जो इनका तीसरा आइसोटोप है, चूँकि वो ट्रेसेस में होते हैं बहुत कम मिकदार में, लिहाजा हम उसकी इस तरह परसेंटेज यहाँ पे लिखी हुई देख नहीं रहे जिस तरह बाकी दो आइसोटॉप्स की लिखी हुई हैं। कार्बन 12 और कार्बन 13, ए कार्बन 12 जो होता है वो 98.893 और कार्बन 13 जो होता है वो 1.107 एग्जिस्ट करता है। नाइट्रोजन के दो आइसोटॉप 14 और 15 की परसेंटेज इन्होंने मेंशन की हुई है 99.634 और 0.366। ये कुछ पहले तीन आइसोटॉप हैं जिनको आपने परसेंटेज और कौन सा आइसोटॉप ज़्यादा परसेंटेज में एग्जिस्ट करता है ये एटलीस्ट याद रखना है। तो स्टूडेंट्स, हमने आइसोटॉप के टॉपिक में उसकी पहली बात ये पढ़ी कि सर जॉन डाल्टन का जो पॉस्टुलेट है वो गलत है। सर फ्रेडरिक सोडी ने जो हमारे पास आइसोटॉप का फिनोमिना है वो डिस्कवर किया। याद रखिएगा, आइसोटॉपी एक्चुअली Isotopes की स्टडी कहलाती है। तो Isotopes क्या होते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने ये याद रखना है कि Isotopes क्या होते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। As a definition, as a short question ये आ सकता है। कुछ एलिमेंट के आइसोटॉप मैंने आपको बताए हैं, फॉर एग्जांपल टिन के 11 बताए थे। रिलेटिव अबंडेंस क्या होती है, आर्टिफिशियल आइसोटॉप और नेचुरल आइसोटॉप की अमाउंट क्या है, स्टेबल कौन से हैं, कितने हैं। हमारा 50% अर्थ क्रस्ट किन एलिमेंट्स से बना हुआ है और वो अबंडेंट है। और एक बात, मोनो आइसोटॉपिक एलिमेंट्स क्या होते हैं एज अ शॉर्ट क्वेश्चन। तो स्टूडेंट्स, मुझे उम्मीद है ये टॉपिक आपको समझ आया होगा। नेक्स्ट Lecture तक के लिए अल्लाह हाफिज़।